हेलो दोस्तों, welcome to Chetana classes, आपका अपना होम स्कूल। आप सीखने जा रहे हैं Hindi Sulabhbharati आठवीं कक्षा English Medium. आज का हमारा टॉपिक है Chapter नंबर 2, दो लघु कथाएँ। दो लघु कथाएँ यानी कि जिसमें दो शॉर्ट स्टोरीज है। तो आइए पहली स्टोरी देखते हैं जिसका नाम है नींव, जिसे लिखा है हरि जोशी जी ने। आइए इनका परिचय देखते हैं। इनका जन्म उन्नीस सौ तिरालीस खुड़िया मध्य प्रदेश में हुआ था। परिचय, सेवानिवृत्त प्राध्यापक हरि जोशी जी की साहित्यिक रचनाएं हिंदी की लगभग सभी प्रतिष्ठित पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित होती रही हैं। तो सेवानिवृत्त यानी कि आफ्टर रिटायरमेंट, तो रिटायरमेंट के बाद जब ये प्रिंसिपल थे, प्रिंसिपल के पद से जब इनकी रिटायरमेंट हो गई तो भी हरि जोशी जी की जो साहित्य की रचनाएं हैं ये हिंदी के बहुत सारे फेमस, प्रतिष्ठित यानी कि फेमस पत्र और पत्रिकाओं में यानी कि मैगजीन्स में, न्यूज़पेपर में इस तरह से प्रकाशित यानी कि छपती रही। और आपको गोयनका सारस्वत सम्मान, और इन्हें दो सम्मान प्राप्त हैं, गोयनका सारस्वत सम्मान और वागीश्वरी सम्मान, ये भी प्राप्त हुए इनकी लेख रचनाओं के लिए। तो इनकी प्रमुख कृतियाँ कौन-कौन सी है? पंखुड़ियाँ, यंत्र युग, अखाड़ों का देश, भारत का राग, अमेरिका के रंग इत्यादि। आइए इस Chapter के बारे में गद्य संबंधी परिचय देखते हैं। तो दो लघु कथाएँ, यहाँ दो लघु कथाएँ दी गई हैं। प्रथम लघु कथा में जोशी जी ने बताया है कि हमें बुरे काम का फल बुरा ही मिलेगा, अतः बुरे काम नहीं करने चाहिए। तो फर्स्ट में आपको क्या मैसेज दिया गया है कि अगर आप बुरा करेंगे तो उसका फल भी आपको बुरा ही मिलने वाला है, इसीलिए कभी भी बुरे काम नहीं करने चाहिए। और दूसरी लघु कथा में आपने समझाया है कि कठोरता की अपेक्षा विनम्रता अधिक महत्वपूर्ण है। और दूसरी जो लघु कथा है वहाँ पर लेखक आपको ये समझा रहे हैं कि बहुत ज़्यादा अगर आप स्ट्रिक्ट हो जाते हो तो वो भी सही नहीं है, उसकी जगह आपको पोलाइट होने की ज़रूरत है, यानी कि हमेशा लोगों के साथ कठोर स्वर में बात करना कोई ज़रूरी नहीं है। थोड़े नम्र होकर भी अगर हम बात करते हैं तो घमंडी का सिर हमेशा नीचा होता है, अतः हमें घमंड नहीं करना चाहिए। यानी कि कठोर वो इंसान होता है जिसे खुद पर घमंड होता है, तो घमंड के साथ जीने से कोई फ़ायदा नहीं होता है।
तो आइए शुरू करते हैं हम अपनी पहली लघु कथा नींव। बहुमंजिला इमारत की दीवार नींव से उठ रही थी। तो एक ऐसी बिल्डिंग जो बहुमंजिला थी, यानी कि जैसे हम शहरों में देखते हैं कि एक के ऊपर एक जो है मकान होते हैं जिसे हम इमारत यानी कि बिल्डिंग कहते हैं, तो उस बिल्डिंग को ऊपर तक ले जाने के लिए सबसे पहले ज़मीन को खोद कर उसका एक अच्छा खासा फाउंडेशन यानी कि एक बेस बनाना होता है। तो उसी नींव से ही उस बिल्डिंग की शुरुआत की जा रही थी। ठेकेदार नया था, यानी कि जो कॉन्ट्रैक्टर है वो अभी नया था। भयभीत सा वह एक तगारी सीमेंट और पांच तगारी रेत के मसाले से ईंटों की जुड़ाई करवा रहा था। तो देखिए जो कॉन्ट्रैक्टर है वो बहुत नया सा था और थोड़ा डरा डरा सा था कि उसके जो बड़े ऑफिसर है वो पता नहीं क्या बोलेंगे वगैरह। तो इसलिए ये बंदा वहाँ पर क्या कर रहा था, एक तगारी यानी कि एक घमेला। आपने देखा होगा जब भी कंस्ट्रक्शन का काम होता है तो प्लास्टिक का या फिर मेटल का एक घमेला होता है जिसके अंदर सीमेंट को बनाया जाता है, मतलब मसाला जिसे हम कहते हैं वहाँ पर, वो बनाया जाता है। तो सीमेंट और पांच तगारी रेती, तो कॉम्बिनेशन देख रहे हैं आप वन इस टू फाइव का, यानी कि एक घमेला सीमेंट और पांच घमेला रेत से मसाले बनाए गए और जिससे ईंटों की जुड़वाई शुरू हो गई थी। अगले दिन अधिकारी महोदय आए, तो वहाँ पर ऑफिसर पहुँचते हैं जो उससे ऊपर हैं, सुपेरियर ऑफिसर। उन्होंने काम के प्रति घोर असंतोष व्यक्त किया। घोर असंतोष यानी कि उन्होंने ये बताया कि भाई मैं इससे खुश नहीं हूँ, असंतोष यानी कि नाखुशी। तो उन्होंने ये अपनी नाखुशी व्यक्त की। महोदय बोले, ऐसा काम करना हो तो कहीं और जाइए। तो जो ऑफिसर साहब है वो क्या बोलते हैं कि भाई एक घमेला सीमेंट और पांच घमेला रेत मिला रहे हो, अगर ऐसा काम तुम्हें करना है ना तो यहाँ मत करो, कहीं और जाकर करो। अगले दिन सशंकित नए ठेकेदार ने एक तगारी सीमेंट और तीन तगारी रेत के मसालों से ईंटों की जुड़वाई की। तो बेचारे जो घबराए हुए थे और सशंकित थे यानी कि शंकाओं में घिरे हुए थे, तो ऐसे में जाकर जो नए ठेकेदार थे उन्होंने थोड़ा सा अपना कॉम्बिनेशन चेंज किया, क्योंकि बड़े ऑफिसर ने आकर उन्हें धौस दी थी, नाखुश हुए थे उनके काम से। तो इसलिए उन्होंने फिर क्या किया कि एक घमेले सीमेंट में तीन घमेले रेत से मसाला बनाना शुरू किया और उससे ईंट की जुड़वाई शुरू की। संबंधित अधिकारी आए, फिर से जो पिछले दिन आए थे वही वापस से ऑफिसर आए। उन्होंने नींव की दीवार पर एक निगाह डाली और गर्म हो गए, मतलब बहुत ज़्यादा गुस्से में आ गए वो। और इस बार ठेकेदार को अंतिम चेतावनी दी, बोला अभी तुमको फाइनल वार्निंग दे रहा हूँ, अंतिम चेतावनी, फाइनल वार्निंग दे रहा हूँ, यदि कल तक काम में पर्याप्त सुधार नहीं किया गया तो काम बंद करवा दिया जाएगा। यानी कि अगर तुमने काम को सही से नहीं किया, पर्याप्त सुधार, जो भी तुम काम कर रहे हो उसमें सही तरीके से कोई सुधार अगर तुमने नहीं की तो तुम्हारे काम को बंद करा दिया जाएगा। जब नए ठेकेदार की समझ में बात नहीं आई तो उसने एक अनुभवी ठेकेदार से इस समस्या पर उसकी सलाह चाहिए। तो जो एक एक्सपीरियंस कॉन्ट्रैक्टर थे उनके पास गए और उनसे बताया ये सारा प्रॉब्लम और इस प्रॉब्लम का क्या सलूशन होगा, ऐसा उन्होंने उससे मांगा, सलाह मांगी कि भाई इसको कैसे सॉल्व किया जाए, क्योंकि इन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा था। इन्होंने तो अपना पैटर्न चेंज करके देख लिया, प्लस ये नए भी थे तो इन्हें ज़्यादा कुछ पता नहीं था, तो इसीलिए इन्होंने सोचा कि किसी एक्सपीरियंस कॉन्ट्रैक्टर के पास जाना चाहिए। फिर अनुभवी ठेकेदार ने बताया कि ये महोदय रिश्वत चाहते हैं। देखिए, जिन्होंने इतने साल अपनी ज़िंदगी में काम किए हों, अनुभवी हैं, तो उन्हें ये पता चल गया कि इन्हें काम से कोई तकलीफ़ नहीं है, इन्हें रिश्वत चाहिए, यानी कि ये आपसे कुछ घूस खाना चाहते हैं, इसलिए काम में कमी बता रहे हैं। नया ठेकेदार ईमानदार था, अभी नए नए जगह पे काम करने गए थे और उनके अंदर ईमानदारी भी थी। वह रिश्वत देने लेने को अपराध समझता था, तो उसे रिश्वत ना तो देना पसंद था और ना ही लेना, इन दोनों को ही वो अपराध यानी कि क्राइम समझता था। उसने भ्रष्ट अधिकारी को पाठ पढ़ाने का निश्चय किया। तो भ्रष्ट अधिकारी यानी कि जो करप्ट ऑफिसर था उसे सबक सिखाया जाए, ऐसा उसने सोचा। अगले दिन अधिकारी महोदय निरीक्षण करने आए। तो निरीक्षण करना यानी कि जहाँ पर काम हो रहा है उसे चेक करने के लिए वो वहाँ आए। ठेकेदार ने उन्हें रुपयों से भरा लिफाफा पकड़ा दिया और फिर कॉन्ट्रैक्टर को ये समझ में आ गया था कि उसे घूस चाहिए, ठीक है, तो इसने क्या किया, एक इन्वेलप में कुछ पैसे भरकर उसके हाथ में दे दिए। अधिकारी प्रसन्न होकर जैसे ही जाने लगे वैसे ही एकाएक वहाँ उच्च अधिकारी आ गए। तो वो ऑफिसर जैसे ही उस रुपयों का इन्वेलप लेकर जा रहा था, उतने में ही उससे बड़ा एक ऑफिसर, उच्च अधिकारी यानी कि उससे बड़ा एक अधिकारी वहाँ आ गए और अधिकारी महोदय रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़े गए, यानी कि अब वो सामने खुद ही पकड़े गए थे, वो भी रंगे हाथों, यानी कि उनके हाथ में ही वो पैसे थे और उन्होंने अब वो झूठ भी नहीं बोल सकते हैं कि मैंने ऐसा नहीं किया है वगैरह, तो रंगे हाथों ही वो पकड़े गए वहाँ पे। वस्तुतः रात में ही, मतलब ऐसा क्यों हो पाया था, देखिए रात में ही ईमानदार ठेकेदार ने अधिकारी महोदय के खिलाफ उच्च अधिकारी के पास शिकायत कर दी थी। तो उन्होंने एक कंप्लेन रजिस्टर कर दी थी उसके उच्च अधिकारी के, यानी कि जो उससे ऊपर ग्रेड का जो ऑफिसर है उसके पास जाकर वहाँ पर कंप्लेन कर दी थी। उच्च अधिकारी ईमानदार थे। उच्च अधिकारी कैसे थे बच्चों? ईमानदार थे। उन्होंने कहा कुछ एक भ्रष्ट अधिकारियों के कारण ही पूरा प्रशासन बदनाम है। तो यहाँ उन्होंने कहा कि कुछ ऐसे करप्ट ऑफिसर्स की वजह से ही पूरा प्रशासन बदनाम है, यानी कि पूरे देश में जो भी सरकारी कर्मचारी हैं ये सभी लोग बदनाम हो गए कुछ ऐसे भ्रष्ट अधिकारियों के कारण ही। तो उन्होंने भ्रष्ट अधिकारी को दंड दिलवाने का निर्णय किया। तो उन्होंने कहा कि मुझे इस करप्ट ऑफिसर को पनिशमेंट दिलाना ही होगा। सच ही कहा है, बुरे काम का बुरा नतीजा। तो बुरा काम करने से हमें क्या उसका रिजल्ट भी बुरा ही मिलने वाला है। ठेकेदार और उच्च अधिकारी की ईमानदारी का समाचार चारों तरफ फैल गया। उनका सार्वजनिक समारोह में सम्मान किया गया। तो जो ठेकेदार है और उच्च अधिकारी, इन दोनों ने जो अपनी ईमानदारी का यहाँ पर प्रदर्शन किया था, ये समाचार चारों तरफ फैल गया और फिर सार्वजनिक समारोह में उनका सम्मान किया गया। तो बच्चों, आपको समझ में आ गया कि हमेशा इंसान को ईमानदारी और सच्चाई को अपनाना चाहिए, क्योंकि अगर हमने झूठ का या बुरे काम का साथ दिया तो उसका हमारा जो है कुछ अच्छा रिजल्ट बनने वाला नहीं है, उससे हमें हमेशा कुछ बुरा ही मिलने वाला है। तो आइए शुरू करते हैं हमारी अगली कहानी को, जीभ का वर्चस्व। देखिए, दांत और जीभ में हमेशा ये लड़ाई होती है कि मैं बड़ा और मैं बड़ा, तो जीभ का वर्चस्व कैसे है, आइए देखते हैं। पंक्तिबद्ध और एकजुट रहने के कारण दांत बहुत दुस्साहसी हो गए हैं। दांत कैसे हैं? पंक्तिबद्ध है, यानी कि सब एक सीक्वेंस में बंधे हुए हैं और प्लस एकजुट है, यानी कि एक साथ बंधे हुए हैं ये, तो उसके कारण दांत क्या हो गए, बहुत ही ज़्यादा दुस्साहसी, मतलब ये हमेशा गलत तरीके से अपना पावर दिखाते, गलत तरीके से अपने साहस को दिखाते हैं। एक दिन वे गर्व में चूर होकर जीवा से बोले, तो एक बार वो घमंड में चूर होकर जीव से कहते हैं कि हम बत्तीस घनिष्ठ मित्र हैं। देखिए दांत कितने होते हैं, बत्तीस होते हैं, और वो क्या कह रहे हैं, हम बहुत ही गहरे दोस्त हैं, एक से एक मजबूत। और दांत क्या कह रहे हैं, हम बत्तीस लोग हैं, वो भी एक से एक मजबूत हैं। तू ठहरी अकेली, और जीभ क्या है, अकेली, चाहे तो तुझे बाहर ही ना निकलने दे। दांत का क्या कहना है कि तू तो अकेली है और हम सभी क्या पंक्तिबद्ध है, एकजुट है और बत्तीस हैं और एक से एक मजबूत भी है, चाहे तो तुझे बाहर निकलने को ही न दे। जीवा ने पहली बार ऐसा कलुषित विचार सुना था। कलुषित यानी कि दूषित, जो अपवित्र हो ऐसा विचार, मतलब गंदा विचार। तो वह हंसकर बोली, ऊपर से एकदम सफेद और स्वच्छ हो पर मन से बड़े कपटी हो। तो यानी कि दांत ऊपर से देखने में तो बड़े सुंदर और सफ़ेद दिख रहे हैं, मगर इनका मन बहुत ही काला है, जो जीभ को अकेला देखकर उसे कमज़ोर समझकर उसे रोकने की बात कर रहे हैं। ऊपर से स्वच्छ और अंदर से काले घोषित करने वाली जीभ वाचालता छोड़ अपनी औकात में रह। तो दांत क्या कहते हैं कि हमें ऊपर से साफ और अंदर से काला घोषित करने वाली जीभ अपनी वाचालता यानी कि जो तुम बढ़ चढ़ कर बोल रही हो उसे छोड़ो और अपनी औकात में रह।
हम तुझे चबा सकते हैं, यह मत भूल कि तू हमारी कृपा पर ही राज कर रही है। दांत जो है वो जीभ को कहते हैं कि तू ये मत भूल कि ते तुझे हमारी कृपा से ही यहाँ पर जगह मिली है और जिसके कारण ही तू यहाँ पर रह पा रही है, राज कर पा रही है। दांतों ने किटकिटा कर कहा, तो सभी दांत चिढ़ कर किटकिटा रहे थे और किटकिटाते हुए ही उन्होंने ये सभी बातें कही। जीभ ने नम्रता बनाए रखी। देखिए दांत कितने दुस्साहसी हैं कि वो घमंड से बात कर रहे हैं और जीभ में अभी भी नम्रता है, तो नम्रता बनाए रखी किंतु उत्तर दिया। मतलब ऐसा नहीं है कि नम्र है तो हम जवाब भी नहीं देंगे, नम्रता के साथ ही उसने उत्तर दिया। दूसरों को चबा जाने की ललक रखने वाले बहुत जल्दी टूटते भी हैं। ललक रखना यानी कि लालसा, मतलब इच्छा रखना। तो जीभ का कहना है कि जो दूसरों को चबा जाने की इच्छा रखते हैं वो बहुत ही जल्दी टूटते भी हैं, सामने वाले तो और जल्दी गिर जाते हैं। यानी कि दांत जो फ्रंट में आते हैं ना, सबसे पहले बच्चों के दांत आगे के ही आते हैं और जब बुढ़ापा आता है तो सबसे पहले आगे के दांत ही टूटते हैं। तो मनुष्य का साथ तभी तक देते हो जब तक वह जवान रहता है, वृद्धावस्था में उसे असहाय छोड़कर चल देते हो। यानी कि दांत की जो सुंदरता है बस जवानी तक ही रहती है, जैसे ही बुढ़ापा आता है वैसे ही वह उसे असहाय यानी कि बेचारा बेसहारा छोड़कर वो वहाँ से हट जाते हैं, यानी कि दांत गिर जाते हैं। शक्तिशाली दांत भी आखिर अपनी हार क्यों मानने लगे? बोले, हमारी जड़ें बहुत गहरी हैं, हमारे कड़े और नुकीलेपन के कारण बड़े-बड़े हमसे थर्राते हैं। तो दांत क्या अपनी हार नहीं मानी उन्होंने और बोलते हैं कि हमारी जो जड़ें हैं ना, भले ही हम ऊपर से गिर जाते हैं लेकिन हमारी जड़ें बहुत ही अंदर गहराई तक गई हुई है और इसीलिए हम इतने कड़क हैं और हमारे दांत इतने नुकीले हैं जिसकी वजह से हमसे हर कोई डरता है, सभी थर्राते हैं। जीवा ने विवेकपूर्ण उत्तर दिया, मतलब जीवा ने सोच समझकर विवेक के साथ यानी कि पूरे अच्छे मन से जवाब दिया, तुम्हारे नुकीले या कड़ेपन का कार्य क्षेत्र मुंह के भीतर तक ही सीमित है। यानी कि तुम कितने नुकीले हो या तुम कितने कठोर हो, ये सब कुछ सिर्फ मुंह के भीतर तक ही सीमित है। विनम्रता से कहती हूँ कि मुझमें पूरी दुनिया को प्रभावित करने और झुकाने की क्षमता है। तो कहती है मैं विनम्रता के साथ कह रही हूँ कि मेरे अंदर वो पावर है कि मैं पूरी दुनिया को प्रभावित कर सकती हूँ और झुका भी सकती हूँ, यानी कि अपने प्रभाव में ला सकती हूँ। जैसे हम अच्छे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं तो सभी लोग हमारे मित्र बन जाते हैं, बुरे शब्दों का इस्तेमाल करेंगे तो सभी हमारे दुश्मन बन जाएंगे। यानी कि हमारे जीवा में ही वो पावर है कि वो लोगों को जोड़ने और तोड़ने का और अपने समाज में अपनी एक अलग पहचान बनाने का अवसर देती है।
दांतों ने पुनः धमकी दी, हम सब मिलकर तुझे घेरे खड़े हैं, कब तक हमसे बचेगी। सभी दांत क्या कह रहे हैं कि हम तुझे घेर कर खड़े हैं, तू हमसे कब तक बचेगी। जीभ ने दांतों के घमंड को चूर करते हुए चेतावनी दी। तो उसने भी फिर वार्निंग दी, पहले बहुत ज़्यादा विनम्रता दिखाई, अब विनम्रता की हद टूट गई तो अब उसने क्या यहाँ पर चेतावनी दिखाई। डॉक्टर को बुलाऊं, दंत चिकित्सक एक एक को बाहर कर देगा, यानी कि जो डेंटिस्ट है वो एक एक दांत को उखाड़ कर बाहर कर देगा, मुझे तो छुएगा भी नहीं और तुम सब बाहर दिखाई दोगे। तो देखो धमकी कैसी है कि जैसे ही मैं डेंटिस्ट को बुलाऊंगी सारे दांतों को उखाड़ फेंकेंगे और जीभ को तो हाथ भी नहीं लगाया जाएगा, क्योंकि देखो दांत जब दर्द देने लग जाते हैं तो सभी लोग क्या करते हैं, दांत को उखाड़ देते हैं, लेकिन जीभ पे अगर छाला भी हो जाए तो भी इंसान जीभ थोड़ी कटवाने जाता है। तो घमंडी दांत अब निरुत्तर थे, तो अब उनके पास कोई जवाब नहीं था उन घमंडी दांतों के पास। उन्हें कविता की यह पंक्ति याद आ गई, किसी को पसंद नहीं सख्ती बयान में, तभी तो दी नहीं हड्डी जुबान में। तो उन्हें कहावत याद आ गई कि किसी को भी पसंद नहीं है सख्ती बयान में, बयान यानी कि बातचीत, तो किसी भी टाइप का जो कड़कपन है, हार्श जो टोन होता है वो किसी को पसंद नहीं आता है, इसीलिए ज़ुबान में कोई हड्डी नहीं दी गई है ताकि ज़ुबान लचीली रहे और वो किसी भी तरीके से अपने आप को फोल्ड करके और तरह तरह की बातों को वो बोल सके। घमंडी दांतों ने आखिर जीभ का लोहा मान लिया, यानी कि जो घमंडी दांत है अब जाकर उन्होंने इस बात को एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ भाई तुम ही बड़ी हो, तो जीभ का वर्चस्व। I hope आपको ये दोनों चैप्टर समझ में आएंगे, यानी कि इन दोनों स्टोरी से आपको जो मैसेज यहाँ पर लेखक देना चाहते थे हरिहर जोशी जी, हरि जोशी जी जो भी आपको यहाँ पर मैसेज देना चाहते थे उनका मैसेज आपको समझ में आ गया होगा। Thank you for watching this video.
अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है और आप इस चैनल पर नए हैं तो आज ही सब्सक्राइब करें आपका अपना Chetana Classes यूट्यूब चैनल और आने वाली सभी वीडियो लेक्चर्स की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और हाँ, कमेंट करना ना भूलें क्योंकि आपके कमेंट्स ही हमारा मोटिवेशन है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।